गुडिविनिंग एवरिवन शर आज आपन बगणारा होद कि NJ e-wealth आप मदुन SIP रेजिर्ट्रेशन कसे करा जे तर नेमी प्रमाने जमा तुम्ही NJ e-wealth आप ले लोगीन करता है तर तुम्हाला ही पोर्टफोलियो तुम्हा रिपोर्ट देशतो तर दाव्या साइड ला इत साइपी कहिना रसलों तर तुम्हें दोन है मदे आपन तुम्हें साइपी करूँ शकता है तक new scheme माद आवी आपन ड़िक के लिए तरह तरह फ्रस्ट्सट्स ऑप्ष выглядит AMC से तला कोंते म्हित्या है mutual fund में तुम्हाला SIP कराल से ती동ं क्वैच प्रहुण करें तो ब्रस कलिक करोयां एंहरा थैटा यह जाय उडे mutual fund हाए Serial तो 45 mutual fund available आहे तर तुम्ही कौन था है है चातले एक select करूँ शकता है तर इता access mutual fund आपन दोन नंबर लाहे तो भगुया तर चान अंतर इते तुम्हाल दिसे तर चान अंतर scheme type scheme type और click करा तर है चामदे debt equity hybrid and others and physical asset हे class आहे तर टाइपस है तर डेट मझे का है debt मझे डिबेंचर प्रकारा है है चामदे पन तुम्ही एसाइपी करूँ शकता है चामदे नॉर्मल है आप लेला साड़े आट ते दहा टक्के चास पास तुम्हाला रिटेन में तो करन है पईशे जाहे ते government schemes कि यह government bonds कि यह कारपोरेट बॉंड्स मदे तुम्हे पैशे गुंतो ले जाता है यह तासा डारेक्ट शेर मार्केट सी कही सम्मन नहीं कि आरबेट चे ट्रेजरी बिल्स होगरे आसता ते चामदे तुम्हे पैशे गुंतो ले जाता त्याम हित्ते तुम्हा रिस्क जो है तो कुब कमें असतो तो एक चामदे रिटन जो है तो साड़े आटती साड़े धा कि मार्ट ध़ा यह दर में तुम्हाला मेल इक्वीटी मृचल फोंड कि मां हाइब्रेड मिचल फोंड कि मां आदर्स मदे जर आपन मां लास्ट टाइम ला बगित लाई कि आधरस मदे तु तरह साथ तुम्हाला 12 टक्के चास पस तुम्हाला रिटन मेल तो रिक्विटी वर तुम्ही कलिक चेला तो उप्षन तुम्हाला संगे तेला कि ग्रोथ उप्षन निवड़ा नेक्स्स संब्सक्रांड है ऊप想ते हैं किमा में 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 वाहिवक समाग भध क्सक्रांब 007 आहे, AXIS ESG आहे, Focus 25, Global Equity Alpha Fund of Fund आहे, जो बाहर चाए कंप्रेन में इन्वेस्ट के लाँ आतो, Growth Opportunities Fund आहे, Long Term Equity आहे, Tax Average Fund आहे, Long Term Equity, Mid Cap Fund आहे, Multicap आहे, Nifty 100 Index Fund आहे, तर तुम्ही कों था है निवड करा, बाइड आता ही तम्हीं AXIS Nifty 100 Index Fund निवड लेला हे, दुम्हें सकताँ तर ऐसे में सब्सित्तों ट्रशौन को अगरे को नडिन को तर दोक्रेंट यहां सब्सक्राइए आशा ख्रख्टे रोख्क सब्सक्रा एकाकर मतज़ेंगे मिज़ेंड इनकेमता रिंस्ट keeping समझा 25 इतले तर दे तुम्हाला दाखो है कि minimum SIP amount 1000 आहे multiples of 1 maximum इतकिया है investment amount इधे तुम्हाला टाकाई चाहे 1000 1000 नंतर number of installment तुम्हाला दाए चाहे तर तुम्हाला इता क्लिक के ला तुम्हाला इता विचारत मैसेज है तो कि would you like to avail top up SIP top up मंजे तुम्हाला top up करा चाहे असलतर yes करा otherwise no after one year तुम्हाला लागो होता so मी no करतो no के लिया नंतर number of installments तुम्हाला इता दाए चाहे in terms of months so 10 वर्षे करा चाहे चाहे तुम्हाला देऊ शकता bank details आहे by default तुम्हाला चीजी bank mandate आहे कि वाड डबल bank का सिलतर तुम्हाला दोन बैंक का न योड़ू शकता तरीत एकस bank का है so bank तुम्हाला अटोमेटिक तुम्हाला SIP स्टार्ट मंथ है तुम्हाला SIP स्टार्ट मंथ को टला है कि November सो माजी SIP जा है थी 25 November 2020 पासुन चालू होई ल नेक्स्ट वर क्लिक के ला तुम्हाला ब्रोकरेज 0 रुपई दिसल इन्वेस्मेंट अमाउंट इतकी आ है इंस्टाल्मेंट अमाउंट SIP स्टार्ट कोंते तारकी पासुन होईल आनि एंड कोंते तारकी ला होईल तुम्हाला मैंडेट नमबर बैंक नमबर ज्या है थी तुम्हाला दिसल सर्विस काटेगरी एक्जेकुशन निवड़ा आएक्सेप्ट करूं तुम्हीं कन्फर्म करां कन्फर्म के लेकि तुम्हाला कन्फर्मेशन मैसेज जेल सो इतका सोपा है एंजे इविल्ट आप मदुन SIP रजिस्टर करना थैंक यू